Hi everyone, मैं आपका captain Amrish Kumar Adhana, NIS qualified coach, 18 Asian Game gold medalist in 800 metre, qualify for Olympic 3000 metre steeplechase, Japan Tokyo 2021। तो दोस्तों, आज का मुद्दा बहुत अच्छा है, रिकवरी से रिलेटेड है कि आपकी बॉडी की रिकवरी कैसे हो जिससे कि आप इंजुरी से बच सकें, क्योंकि आपके इतने कमेंट्स मेरे पास हैं कि आप सारे इंजुरी हैं और इंजुरी का क्या कारण हो सकता है वो आज मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मैं आपसे निवेदन करूंगा इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें। जब आप लास्ट तक देखेंगे, क्योंकि सेना में स्टार्ट और फिनिश दो ही चीजें होती हैं, बाकी बीच का कोई खाना नहीं होता, तभी आप अपने मुद्दे और मकसद तक पहुंचते हैं। तो चलो चलते हैं। आज का मुद्दा है हमारी Pulse rate, यानी कि बॉडी का वो एक्सीलेटर, जब आप उसको दबाते हैं उतनी ही बॉडी चलती है। तो ये आवश्यक है उसको जानना कि एक्सीलेटर कैसे काम करता है, Pulse rate recovery के लिए कैसे काम करता है। Pulse rate recovery में दो तरीके से काम करता है। जब हम सुबह उठ के ग्राउंड में आते हैं उससे पहले हम Pulse rate check करें। उठने से पहले चारपाई से ना उठें और चारपाई पर लेटे लेटे अपना Pulse rate check करें, जिससे कि आपको ये पता लग जाए कि हमारी बॉडी में रिकवरी है या नहीं। अब उसको करने का क्या तरीका, हम कैसे करें, तो आप इस तरह अंगूठे के ठीक पीछे से यहाँ नस होती है, जैसे डॉक्टर लेता है, आपने डॉक्टर को चेक किया होगा, जब बुखार होता है इस तरह चेक करता है, तो यहाँ हमारी नस है जो टक टक की आवाज करती है। आप उसको सुबह मॉर्निंग में उठने से पहले 1 मिनट गिनती करें। अब 1 मिनट में आपकी Pulse rate आई 60, आपकी 60 आई और आपको पता लगा भाई मेरी Pulse rate 60 है। ठीक इसी तरह अगर आप 5 या 6 दिन के बीच में 60 से 65 के बीच आपकी Pulse rate रहती है, इसका मतलब आपकी ट्रेनिंग सही डायरेक्शन में है। अगर वो चेंज फिट होता है 5 से ऊपर, यानी कि 6 से 10 के बीच में जब आपका Pulse rate का अंतर आता है, तो इसका मतलब आपकी बॉडी को रिकवरी की आवश्यकता है। इसके बाद अगर आप वर्कआउट करेंगे तो आप इंजुरी होंगे। उस दिन आप वर्कआउट ना करें, केवल वार्म अप और एक्सरसाइज करके छोड़ दें, आपके लिए अच्छा इंडिकेटर है, है ना बेस्ट तरीका आपकी बॉडी को चेक करने का। अब विषय आता है कि कई खिलाड़ी ये जानने के उत्सुक होंगे कि हमारी सुबह की Pulse rate कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों ऐसा है, 60 से जितनी नीचे होगी उतना ही आपका एंड्योरेंस लेवल अच्छा है, ये इंडिकेटर है। 60, 55, उसके बाद 52, फिर 48, फिर 45। अगर हम जितना Pulse rate हमारे नीचे जाएगी, वर्ल्ड लेवल की अगर हम बात करें तो उनकी Pulse rate 35, 36, 38 और 40 तक भी होती है। जैसे एग्जाम्पल हमारे पास में ओलंपिक क्वालिफायर अविनाश सामले है, उसकी Pulse rate आज की डेट में 39, 38, 39, 38 जाती है। इसका मतलब कि हमारी endurance VO2 max, oxygen intake capacity लेने का जो तरीका है बहुत अच्छा बॉडी का है और एच भी हाई है, इसका ये पता लगता है। तो आप नेचुरल है कि जब आप ट्रेनिंग कंटिन्यू करते रहेंगे तो आपकी Pulse rate डाउन होगी, VO2 max आपका इंक्रीज होगा। तो आपको ये बताने में मुझे बड़ी खुशी है कि आपको अंदाजा होगा को सब हमारी Pulse rate कितनी होनी चाहिए। जैसे जैसे आप ट्रेनिंग करेंगे वैसे वैसे आपकी Pulse rate डाउन होती जाएगी और आपकी कैपेसिटी इंक्रीज होगी। एक साथ तो नहीं होगी, कंटिन्यू होगी। हम वो नहीं कह रहे कि लोग बोले एक वीक में बूस्ट, नहीं, वो झूठ है। आप कंटिन्यू प्रोसेस है, कंटिन्यू जैसे करेंगे आप धीरे धीरे पेशेंस, क्योंकि इंडोरेंस का मतलब ही है सहनशीलता के साथ कार्य करने की क्षमता, और आपका तभी डेवलप भी होता है। अब पॉइंट नंबर 3 की तरफ चलते हैं हम। एक तो आप उठने के बाद आपने चेक की, अब आप ग्राउंड में आ जाते हैं। ग्राउंड में वर्कआउट से पहले जब आप स्टार्ट करते हैं वर्कआउट, तभी इसे एक बार चेक करें और आप इसी तरह सेम Pulse rate लें। और आपका वार्म अप होने के बाद जब आपकी Pulse rate 120 140 के बीच रहती है, नॉर्मल खड़े तो 120 125, वार्म अप करने के बाद देखते हैं तो 130 140 45 तक भी जाती है। इसका मतलब आप वर्कआउट करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, तो आप वर्कआउट कर सकते हैं। अब इससे आगे चलते हैं। जब आप वर्कआउट करते हैं, कोई भी वर्कआउट करें आप, अगर इंडोरेंस है तो 160 के रेंज में जाएगा आप, उससे ऊपर जितनी जाएंगे, जब आपका इंटेंसिटी हाई होती है तो हाई इंटेंसिटी में हमारी Pulse rate 180 190 भी जाती है। ये डिपेंड करता है आपकी कैपेसिटी के ऊपर कि आपका इंडोरेंस लेवल कितना अच्छा है। जिसका इंडोरेंस अच्छा होता है उसकी Pulse rate लगभग कमी जाती है और बेस जो सुबह की Pulse rate है वो भी कमी होती है। तो अब आपने पहले नॉर्मल किया, एक आपने लगाया 95% का एक, यानी कि चाहे 400 मीटर भी हो सकता है एक रेपिटेशन, आपकी 800 भी हो सकती है, आपका किलोमीटर भी हो सकता है। और तुरंत आपने Pulse rate चेक की, आपकी आई 180। ये जब 180 पे हम काम करते हैं इसका मतलब कंपटीशन के नजदीक है। कंपटीशन से पहले हम इस तरह हाई इंटेंसिटी पे वर्कआउट नहीं करते। ये कंपटीशन के नजदीक की बात है, जब आपके कंपटीशन का 4 वीक रह जाते हैं तब इतनी हाई इंटेंसिटी पे काम करते हैं, नहीं तो पहले वॉल्यूम ज्यादा होती है और इंटेंसिटी कम होती है। कंपटीशन के नजदीक इंटेंसिटी हाई होती है और वॉल्यूम कम होती है। तो मेरे कहने का मतलब यह है, जब आपके इंटेंसिटी पर आप काम कर रहे हैं, 180 आपकी Pulse rate आती है, तो उस टाइम आपको रिकवरी ज्यादा चाहिए, तब आप Pulse rate चेक करें। आपकी Pulse rate 120, 115, 110 इस रेंज में जब आती है तब आप नेक्स्ट रेपिटेशन पे जाएं, अदरवाइज उससे पहले आप जाएंगे तो आपकी इंजरी होगी। इंजरी कौन सी? मसल खिंच सकती है, थाई की कोई मसल खिंच सकती है, बैक खिंच सकता है और पिंडी टाइट हो सकती है। और ऐसा भी कई बार देखा गया बंदा बेहोश भी हो जाता है क्योंकि रिकवरी अंदर नहीं है। तो ये बहुत ही अति आवश्यक है, आपका इंडिकेटर है आपको जो दे रहा है बॉडी से।
तो दोस्तों, मैंने आज आपको बताया Pulse rate के बारे में कि Pulse rate की हमारी ट्रेनिंग में और हमारी बॉडी की रिकवरी के लिए कितनी आवश्यक है, ये आप देख के जान चुके होंगे और ब्रीफ में मैंने आपको बताया, शायद आपकी समझ में आ चुका होगा और आप इसका फायदा उठाएंगे ट्रेनिंग के अंदर और ट्रेनिंग के बाहर जब आप रूम में होते हैं। जब आपकी रिकवरी नहीं होती है तो आपकी बॉडी टूटी टूटी रहती है, बुखार सा होता है या कभी दिल नहीं करता, इसका मतलब आपकी रिकवरी नहीं हो रही है। आप उस टाइम बॉडी के साथ जबरदस्ती ना करें और अपनी Pulse rate चेक करें। आप अपनी बॉडी के खुद डॉक्टर हैं। Pulse rate कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब आप गिनती करेंगे तो आपको आसान से ये आ जाएगा। अब इसकी लेने के तरीके क्या है? लेने के तीन तरीके हैं। नंबर एक तो तरीका आप यहाँ से गिनती करते हैं, तो जब यहाँ आप हाथ लगाएंगे तो यहाँ हमारी जो नस है वो टक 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 ऐसे आवाज करेगी, यहाँ से आप गिनती कर सकते हैं। दूसरा तरीका जब डॉक्टर लेता आपने देखा होगा ना, यहाँ से नस पकड़ते हैं, इसके ऊपर छोटी सी नस, वो आवाज करती है टक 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 ऐसे आवाज करेगी। यहाँ से भी आप ले सकते हैं। और आपके पास पसीना ज्यादा आ रहा है और समय नहीं मिल रहा है आपका, तो यहाँ भी ले सकते हैं, यहाँ भी है, यहाँ पकड़िए, यहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो मैंने तीनों तरीके आपको बताए हैं, आप कोई सा भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपकी बॉडी की रिकवरी के लिए बहुत ही लाभदायक होगा। आप जब इसको देखेंगे और ट्रेनिंग के ड्यूरेशन में आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसका बहुत ही लाभ आपको होने वाला है। ये टिप्स सबसे शानदार है। आप कह सकते हैं कि आपकी बॉडी की एक्सीलेटर यानी गाड़ी की एक्सीलेटर कैसे कब दबाएं और कैसे दबाएं, उसकी रिकवरी के लिए ये आवश्यक है। मर्जी आपकी है, हमारा काम आपको बताना है सही रास्ता, और सही रास्ते पे चलना परेशानी तो होती है, लेकिन कोई ज्यादा परेशानी नहीं, किंतु तब कर ही सकते हैं यार। मेरा बताने का केवल मतलब ये है, मकसद ये है कि आप सही डायरेक्शन पे जाएं, और ये साइंटिफिक है और प्रैक्टिकल भी है, दोनों चीज वो बता रहा हूं जो सच है, जो किताबों में लिखा है, जो ग्राउंड में मैंने देखा है। हम आपको सच बयान कर रहे हैं, झूठ नहीं। हमारे पास झूठ बोलने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हम पहले से ही एशिया मेडलिस्ट हैं, ओलंपिक क्वालिफाई कर चुके हैं। तो हम आप 1600 मीटर के लिए आपको सही डायरेक्शन देने का ही हमारा इरादा है। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपकी रिकवरी होगी। ज्यादा से ज्यादा अपने नौजवानों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि इसका बेनिफिट सभी उठा सकें और इंजुरी ना हो। मेरा यही मकसद है कि आप इंजुरी ना हो, बेस्ट परफॉर्मेंस दें, और मैं ये काम आपके लिए करता रहूंगा। अब मैं आपसे विदा लेता हूँ। आपका कैप्टन अमरीश कुमार। जय हिंद, जय भारत। क्वारंटीन से वापस आ रहा हूँ 10 दिन के बाद, लेकिन आपके लिए ये वीडियो बनाता रहूंगा। मैं बिल्कुल फिट हूँ, इसलिए मैंने बलियान पहना है कि आज Pulse rate का चेकिंग डे है और आपकी रिकवरी का है। तो मेरी भी रिकवरी बहुत अच्छी हो रही है, Pulse rate 97 है। Very good, thank you very much.